भुने हुए चने में प्रोटीन, फाइबर, मिनरल्स और फैटी एसिड जैसे गुण भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें फैट की मात्रा भी काफ़ी कम पाई जाती है और यह ऊर्जा का भी बेहतरीन स्रोत है। हमारे देश में खाने पीने के व्यंजनों की लिस्ट काफ़ी लंबी है और इन सभी आहार का अपना एक अलग स्वाद तो है ही, इसके साथ ही इसमें इस्तेमाल की जाने वाली सामग्री भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। इस लिस्ट में एक नाम आता है भुने चने का। इनका इस्तेमाल कई व्यंजनों में किया जाता है। इसके कुरकुरे स्वाद के लिए इसे धीमी आंच पर भूना जाता है। कुरकुरा और स्वादिष्ट होने के साथ ही भुने चने पोषक तत्वों से भी भरपूर होता है। इसमें प्रोटीन, फाइबर, मिनरल्स और फैटी एसिड जैसे गुण भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें फैट की मात्रा भी काफ़ी कम पाई जाती है और यह ऊर्जा का भी बेहतरीन स्रोत है। भुने चने के सेवन से आपको लंबे समय तक भूख नहीं लगती है, जिससे आपका वजन भी नियंत्रित रहता है। Nutritionist and dietitian Shikha Agrawal Sharma, director of Fat to Slim की कहती है कि चने को भूनने से इसके पोषक तत्व काफ़ी बढ़ जाते हैं। वैसे तो आप कच्चे चने को सब्जी के रूप में अंकुरित करके या चाट बनाकर भी खा सकते हैं, लेकिन इस सब में थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है और भुने चने में इतना सब करने की आवश्यकता नहीं होती है। Blood sugar NCBI National Centre for Biotechnology Information की वेबसाइट पर प्रकाशित एक रिसर्च की माने तो भुने चने शरीर में अतिरिक्त ब्लड शुगर को कम करने का कार्य करते हैं। असल में diabetes की मुख्य वजह ज़्यादा भूख लगना भी है और भुने चने का सेवन आपको लंबे समय तक भरा हुआ महसूस करता है। चने की गिनती लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले आहार में की जाती है। इसके साथ ही इसमें फाइबर व प्रोटीन भरपूर मात्रा में होते हैं, जो ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखने में सहायता करता है। वजन पर नियंत्रण। भुने चने में ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, जो ज़्यादा लगने वाली भूख को कंट्रोल करके मोटापे से परेशान लोगों की वजन घटाने में मदद कर सकता है। कैंसर। नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट के एक स्टडी के मुताबिक भुने चने में ब्यूटिरेट नामक फैटी एसिड नामक गुण पाया जाता है, जो कोशिकाओं की संख्या को बढ़ने से रोकता है। इसके साथ ही एपोप्टोसिस को प्रेरित कर कोलन कैंसर से बचाने में भी सहायता कर सकता है। इसके अलावा भुने चने में मौजूद बायोइकनिन और लाइकोपीन जैसे बायोएक्टिव कंपाउंड कैंसर से बचाव में मददगार साबित हो सकते हैं। पाचन तंत्र। भुने चने में फाइबर की मात्रा अधिक पाई जाती है, जो पाचन तंत्र के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। ये गैस, कब्ज, डायरिया और पेट की और भी कई परेशानियों से राहत दिला सकता है।
अगर आपको किसी प्रकार की कोई बीमारी है और इसमें से किसी भी चीज़ से एलर्जी है तो इन नुस्खे को अपनाने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। ऐसी स्थिति में चिकित्सीय परामर्श अनिवार्य है।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।